वेलकम टो कुक वित काशनी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मटरी की रेसिपी मटरी कई तरह से बनाई जाती है जैसे पालक मटरी, मेथी मटरी, हरी धनिया की मटरी आज हम मसाला मटरी बनाना सीखेंगे ये मटरी बहुत ही ज्यादा स्वादिस्ट होती है इसे हलकी फ कर रही हूँ तो चलिए इस मसाला मटरी को बनाना शुरू करते हैं अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को क्लिक करना न भूलें तो आईए देख लेते हैं कि हमें यहां किन-किन चीज़ों की जरुरत पड़ेग सबसे पहले यहां पर मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है साथ ही नमक, कसूरी मेथी, अजवाइन और कूटी हुई काली मिर्श तो सबसे पहले यहां मैदे में कसूरी मेथी डालेंगे इसे हमें हाथों से क्रश करके डालना है जिससे कि इसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है फिर हम कुटी हुई काली मिर्श एट करेंगे अजवाइन को भी हमें इस तरह से हाथों से क्रश करके एट कर लेना है लास्ट में अब हम इसमें स्वादनसार नमक एट करेंगे और इन सभी चीजों को हाथों की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अब हम इसमें मोय तरह से मसलते हुए आटे को बिल्कुल मिक्स कर ले जितना अच्छी तरह से मिक्स होगा उतनी ही अच्छी आपकी मठ्री तयार होगी आप देख सकते हैं इस वीडियो में आटे को हाथ से मसलते हुए बिल्कुल तयार कर लेना है आप इस स्टेप को जरूर फॉलो करें इसी से आपकी मट्री बिल्कुल पर्फेक्ट बनेगी, इस तरह से मुठ्य में आटा लें, तो ये बाइंड हो रहा है, तो ये तयार है, इसमें ओईल बिल्कुल पर्फेक्ट है, इसी हिसाब से आप इसमें ओईल डालें, जब भी आप मट्री बनाएं, अब हम इसमें पानी इसमें मैंने गरम पानी लिया हलका सा कुनकुना पानी लिया है इसी से हम आटा तयार करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर हम मीडियम हाट डो तयार करेंगे हमें एक साथ जादा पानी नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा करकर ही आप पानी डाले और हाथों से मसलते गूथ लिया है, तो यह हमारा Medium Heart डोय तयार हो चुका है, इसे हमें 15 मिनिट के लिए ढख कर रख देना है, 15 मिनिट हो चुके है, हम इसे अची तरह से मसल कर इवन कर लेंगे, तो यह हमारा मठरी का डोय रैडी हो चुका है, अब हम इस डोय के छोटे-छोटे पेड़े बना ल इस तरह से एक लोई ले हलका सा घुमाते हुए इसे प्रेस कर ले ध्यान रहे कि ये 20 से ही मोटी ना रहे बस आपको यही करना है आप देख सकते हैं कि इसके चारों तरफ जो क्रैक्स आई हैं वो बिल्कुल ऐसी ही आनी चाहिए बाजार में मिलने वाली मट्रियों में होती है बिल्कुल वैसी ही ये बनाने में भी आसान है और खाने में भी बड़ी खस्ता होती हैं इसी तरह से सभी मट्रिया हमने बना ली है अभ हम इने फ्राई कर लेंगे मीडियम हीट पर हमें ऑईल को गर्म कर लेना है बहुत ज्यादा गर्म नहीं करना है हलका सा गर्म कर लेना है आप छोटा सा टुकड़ा डाल कर देखें ये एकदम से उपर नहीं आ रहा है हलके हलके बबल सा रहे हैं बस ऐसा ही गर्म ऑईल हमें चाहिए एक एक करके अब हम हमारी सारी मठ्रिया इसमें डाल देंगे जितनी कड़ाई में जगह हो उतनी मठ्रिया इसमें आप डाले और इसकी फ्लेम एकदम लो कर दे लो फ्लेम पर इसे धीरे धीरे सिखने दे थोड़ा सा टाइम लगता है तभी आपकी मठ्रिया एकदम खस्ता बनती है आप इन्हें पलटते हुए दोनों तरफ से अच्छी तरफ से तल ले आप देख सकते हैं कि इसका कितना सुंदर गोल्डन कलर आ चुका है अब हम इने निकाल लेंगे हमें बस इनका इतना कलर आने तक ही फ्राइ करना है निकालने के बाद भी इसकी हीट से इसमें कलर आ जाता है तो हमें इसे खूब ज़्यादा नहीं तलना है तो ये हमारी मसाला मठ्री बनकर रेडी हो चुकी है आप देख सकते हैं कि ये बाजार में मिलने वाली मठ्रियों की तरह लग रही है ना इसके क्रैक सी बता रहे हैं ये कितनी खस्ता बनी है ये हमारी बड़ी ही क्रिस्पी और टेस्टी सी मसाला मठ्री को आप जरूर बनाएं देखिए आपको इसे मैं तोड़ कर दिखाती हूं आप देख सकते हैं कि ये अंदर से कितनी खस्ता बनी है अगर आप मेरी बताई हुई टिप्स को फॉलू करेंगे तो आपकी भी मठ्रिया एकदम परफेक्ट बनेंगी इन्हें आप एरटाइट कंटेनर में भरकर स्टोर कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंज जरूर करें साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले